हेलो फ्रेंड, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं HPPSC PGT commerce के बारे में बात करने वाले हैं। हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की pgt की जो commerce की वैकेंसियां निकली हुई हैं और भी सब्जेक्ट में वैकेंसियां निकली हुई हैं, उनकी हम लोग बात करने वाले हैं। तो इसमें हम लोग बिजनेस स्टडी की क्लास जो है, बिजनेस स्टडी की क्लासें कर रहे हैं, ठीक है। और ये क्लास नंबर जो है 8 रहने वाली है। इस नंबर में, क्लास नंबर में हम लोग क्या करने वाले हैं तो ये भी आप लोग जान सकते हैं कि बिजनेस ओनरशिप के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं, जिसमें हम लोग पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और ज्वाइंट सेक्टर के बारे में हम लोग जानने वाले हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग की बात करते हैं तो सिलेबस की बात करते हैं तो ये आप लोगों का सिलेबस जो है, ये आप लोगों का सिलेबस जो है ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने सिलेबस के बारे में जान रखा है कि बिजनेस ओनरशिप के बारे में हम लोगों को जानना है आज की क्लास में, जिसमें हम लोग private, public and joint sector के बारे में जानेंगे और पब्लिक एंटरप्रेन्योर क्या होता है और जो जॉइंट वेंचर क्या होते हैं। तो ये सारी की बातें आज मैं आप लोगों को ये कंप्लीट जो है यहाँ पर हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं और अगली क्लास में आप लोगों को बिजनेस सर्विसेज के बारे में बताने वाले हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग बिजनेस सर्विस को करेंगे और ये क्लास नंबर हम लोगों की 9 रहने वाली है, ठीक है। अभी से मैं बता देता हूं कि हम लोग किस प्रकार से अपनी exam की तैयारी को करेंगे और अच्छी तरीके से आप लोगों को अच्छी भी लग रही होंगी, क्योंकि हम लोग मल्टीपल चॉइस में इनकी तैयारी को करते हैं। जो MCQ paper है उनमें हम लोग तैयारी को करते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं। और MCQ class में क्वेश्चन नंबर पहला लिखा हुआ है, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से क्या समता आधारित संयुक्त उपक्रम में सम्मिलित नहीं है। समता आधारित संयुक्त उपक्रम में नहीं है। Which of the following include in equity based on joint sector. तो इनमें से जो कौन सी ऐसी चीज है, कौन सा ऐसा जो है जिसमें हम लोग संयुक्त जो है समता आधारित संयुक्त उपक्रम में सम्मिलित नहीं है। तो कंपनी तो हम लोगों की होती है, ठीक है, कंपनी जो है वो तो होती है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं इस क्वेश्चन की, साझेदारी भी हम लोग कह सकते हैं और सीमित दायित्व वाली साझेदारी भी कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सहयोग समझौता जो है, सहयोग समझौता कोऑपरेटिव डेवलपमेंट के बारे में यहाँ पर हम लोग बात नहीं करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर 2 में लिखा हुआ है कि सरकारी कंपनी की स्थापना होती है। सरकारी कंपनी की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? संसद के द्वारा की जाती है, पार्लियामेंट जिसे कहते हैं, राज्य विधानमंडल के द्वारा की जाती है, स्टेट असेंबली कहते हैं, और भारतीय कंपनी अधिनियम इंडियन कंपनी एक्ट के अंतर्गत की जाती है, या फिर बैंकिंग कंपनी अधिनियम बैंकिंग कंपनी एक्ट के अंतर्गत की जाती है। Government company is establish by, तो किस प्रकार से सरकारी कंपनी की स्थापना की जाएगी, किसके द्वारा की जाएगी, ये जरूर बताइए आप लोग। तो याद रखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा कि भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 जो वर्तमान में चल रहा है, कंपनी अधिनियम में कई संशोधन हुए हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा सी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, जैसे मान लो कुछ बातें भी हम लोग जान लेते हैं कि व्यावसायिक उपक्रम क्या होते हैं। तो व्यावसायिक उपक्रम का मतलब है यहाँ पर कि व्यवसाय की वह इकाई से है, व्यवसाय की वह इकाई जो प्रबंध में, नियंत्रण और संचालन तथा स्वामित्व की दृष्टि से स्वतंत्र रूप से संगठित एवं संचालित की जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम व्यावसायिक उपक्रम कहते हैं। व्यावसायिक उपक्रम जो है वो किसकी इकाई है, ये भी याद रखिए कि व्यावसायिक उपक्रम व्यवसाय की इकाई है। वह इकाई है जो प्रबंध में, मैनेजमेंट में, कंट्रोलिंग में, डायरेक्शन में और स्वामित्व में मतलब ओनरशिप में की दृष्टि से स्वतंत्र रूप से संगठित है और संचालित की जाती है, उसे हम व्यावसायिक उपक्रम कहते हैं। अगर कोई आपसे व्यावसायिक उपक्रम के बारे में पूछता है तो आप लोग कह सकते हैं। अब व्यावसायिक उपक्रम के अगर प्रकार पूछे जाते हैं तो व्यावसायिक उपक्रम के प्रकार जो हैं वो है निजी उपक्रम, ठीक है, एक होता है सार्वजनिक उपक्रम और एक होता है मिश्रित उपक्रम, ठीक है। निजी उपक्रम में क्या होता है, तो निजी उपक्रम की अगर हम लोग बात करते हैं, इसकी बात करते हैं निजी उपक्रम की, तो इसमें जो है इसका स्वामित्व जो है, इसका स्वामित्व जो है वो और नियंत्रण, इसका स्वामित्व व नियंत्रण, इसका स्वामित्व व नियंत्रण किसके हाथों में होता है, तो इसका स्वामित्व व नियंत्रण निजी उद्यमियों के हाथ में होता है। जो उद्यमी होते हैं, ठीक है, उनके हाथों में होता है। जो निजी व्यापारी होते हैं, निजी उद्योगों के व्यापारी होते हैं, तो निजी उद्यमियों के हाथ में होता है, ठीक है। तो ये किसकी बात हो गई, निजी उपक्रम की बात हो गई। अब निजी उपक्रम अगर पूछा जाए, अगर निजी उपक्रम पूछा जाए तो इसको हम लोग दो भागों में बांट देते हैं। निजी उपक्रम को कितने भागों में बांट देते हैं, तो इसको भी हम लोग दो भागों में बांट देते हैं। अब वो दो भाग कौन से हैं, तो एक है हम लोगों का गैर निर्गमित उपक्रम, गैर निर्गमित उपक्रम, गैर निर्गमित गैर निगमित उपक्रम, ठीक है, गैर निगमित उपक्रम। और दूसरा है हम लोगों का निगमित उपक्रम, निगमित उपक्रम, ठीक है। इसमें क्या क्या आते हैं, तो इसमें वही हम लोगों के जो, जैसे हम लोग बात करते हैं कि इसके अंतर्गत अगर हम लोग बात करते हैं निजी उपक्रम के अंतर्गत, निजी उपक्रम के अंतर्गत जो आते हैं वो हम लोगों के आते हैं, जैसे साझेदारी है, गैर निगमित उपक्रम के अंतर्गत जैसे साझेदारी है और एकाकी व्यापार है, तो इस प्रकार से ये आते हैं। सार्वजनिक उपक्रम की अगर हम लोग बात करते हैं तो सार्वजनिक उपक्रम कौन से होते हैं, तो सार्वजनिक उपक्रम जिनका स्वामित्व व नियंत्रण सरकार के हाथों में हो। किसके हाथों में हो, तो सरकार के हाथों में हो, सरकार के हाथ में हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम सार्वजनिक उपक्रम कहते हैं। सार्वजनिक उपक्रम के प्रकार कितने होते हैं, तो सार्वजनिक उपक्रम के प्रकार जो है वो 3 होते हैं। कौन कौन से होते हैं, ठीक है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे जाके। और मिश्रित उपक्रम क्या होते हैं, तो मिश्रित उपक्रम में क्या होता है, तो इसमें क्या होता है कि निजी हाथों का और सरकार का भी, इसमें दोनों का योगदान होता है। और भारत में किस प्रकार के उपक्रम ज़्यादा हैं, तो मिश्रित उपक्रम ज़्यादा हैं, इसलिए भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, तो भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोग समझते हैं कि सरकार कॉमा निजी उपक्रम, सरकार और निजी उपक्रम तथा जनता के द्वारा मिश्रित रूप से पूंजी लगाई जाती है, मिश्रित रूप से पूंजी लगाई जाती है, पूंजी लगाई जाती है। तो इसमें एक बार क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा गया था, तो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कहाँ से जो क्वेश्चन पूछा गया था कि मिश्रित उपक्रमों में सरकार का कंट्रीब्यूशन कितना होता है। सरकार का कंट्रीब्यूशन की अगर हम लोग बात करते हैं, तो सरकार के कंट्रीब्यूशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें जो है 26% सरकार का होता है, ठीक है, 26% सरकार का होता है। निजी व्यवसायियों का कितना होता है, तो वो होता है 25% निजी व्यवसायियों का, निजी व्यवसायियों का कितना होता है? तो निजी व्यवसायियों का होता है 25%, 25%। और जनता का कितना होता है? तो जनता का जो कंट्रीब्यूशन होता है, तो जनता की जो पूंजी लगी होती है वो कितनी होती है? 49% तक। तो ये होता है इसका जो प्रतिशत की बात करते हैं तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये विशेषताओं में आते हैं। अगर आप लोग डिटेल की कहते हैं तो मैं डिटेल में बढ़ाने के लिए तैयार हूँ आप लोगों को, लेकिन आप लोग mcq में ज़्यादा सपोर्ट करते हैं तो इसीलिए मैं mcq ही आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ, लेकिन मैं डिटेल भी आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने उपक्रमों के बारे में जान लिया। अब अपने क्वेश्चन पर आते हैं और लिखा हुआ है कि जीवन बीमा निगम के उदाहरण है। तो जीवन बीमा निगम, ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है कि जीवन बीमा निगम जो है वो उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है? विभागीय उपक्रम का उदाहरण है या विभागीय संगठन का उदाहरण है, सरकारी कंपनी संगठन का उदाहरण है, या फिर सार्वजनिक निगम संगठन का उदाहरण है, या फिर प्रन्यास संगठन का उदाहरण है। प्रन्यास को बोलते हैं ट्रस्ट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ट्रस्ट क्या होते हैं ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। अगली क्लास में आप लोगों को ट्रस्ट के बारे में, अगर मान लो हम लोग अभी बताते हैं तो कुछ लोगों का जो समूह होता है उसे हम लोग ट्रस्ट कहते हैं, ठीक है। कुछ लोगों का समूह जो होता है जो दूसरों मतलब लाभ की मतलब उनका जो है, जैसे मान लो कि आप लोगों ने सुना होगा कि टाटा के जो मालिक हैं वो जो हैं हमारे जो है रतन जी टाटा हैं, ठीक है। अब उनके जो कोई बच्चे तो है नहीं, उन्होंने शादी नहीं की है, तो अब उनका जो पैसा है तो वो इन्होंने एक ट्रस्ट बना दिया है, ट्रस्ट, ठीक है। तो इसमें इसी को कहते हैं 12-13 लोगों का या 10-20 लोगों का ग्रुप बना दिया जाए और उसमें जो है वही ग्रुप जो है अगला मतलब कि डिसाइड करेगा कि टाटा का जो अगला जो है अध्यक्ष कौन होगा, इस प्रकार से सीईओ कौन होगा। तो इस प्रकार से कई बातें जो होती हैं तो वो ट्रस्ट डिसाइड करता है। तो इसीलिए ट्रस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी होती हैं हम लोगों की, इनको भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। जीवन बीमा निगम पूछा है तो जीवन बीमा निगम जो है वो एक तरीके से देखिए ध्यान से कि सरकारी है, कैसा है, तो ये सरकारी उपक्रम में आता है। अब सरकारी उपक्रम मैंने आप लोगों को बताया था कि जो सार्वजनिक उपक्रम है, सार्वजनिक उपक्रम, ठीक है, सॉरी, इनको मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि एक होता है हम लोगों का निजी उपक्रम, एक होता है सार्वजनिक उपक्रम। और सार्वजनिक उपक्रम के बारे में हम लोगों ने बताया था कि सार्वजनिक उपक्रम भी को हम लोग तीन भागों में बांट देते हैं। अब वो तीन भाग कौन कौन से हैं, तो इस क्वेश्चन को करने से पहले हम लोग ये क्वेश्चन देखिए ध्यान से कि जो, एक सेकेंड, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कि सार्वजनिक उपक्रम अथवा राजकीय क्षेत्र के उपक्रम के प्रारूप, राजकीय क्षेत्र के उपक्रम भी इन्हें कह देते हैं, सार्वजनिक उपक्रम को क्या कह देते हैं, राजकीय क्षेत्र के उपक्रम भी कह देते हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। विभागीय उपक्रम जिनका कोई एक विभाग होता है, जैसे हम लोग मानते हैं रेल मंत्रालय, रेल मंत्रालय, तो रेल मंत्रालय भी सरकारी का होता है, सरकार का एक विभाग होता है। या फिर डाक और तार मंत्रालय, डाक और तार विभाग या बोले हम लोग, डाक व तार विभाग। सार्वजनिक निगम कौन से होते हैं, तो सार्वजनिक निगम जो होते हैं तो इनमें अगर हम लोग एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इनमें जैसे हम लोगों ने सुना होगा कि Indian oil, Indian oil, Indian oil ये सार्वजनिक उपक्रम है, सार्वजनिक निगम में आते हैं इंडियन ऑयल, ठीक है। और जैसे मान लो गेल, गेल इंडिया लिमिटेड, ठीक है, तो गेल की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। और हम लोग बात करते हैं नेशनल फर्टिलाइजर्स की बात करते हैं, नेशनल फर्टिलाइजर्स की बात करते हैं, तो ये कई जो है इस प्रकार से एग्जाम्पल होते हैं सार्वजनिक उपक्रम। अब सार्वजनिक उपक्रम होते क्या हैं, ये सब बातें, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, तो ये सब बातें मैं डिटेल में बताने के लिए आप लोगों को तैयार हूँ, ठीक है, वो मैं आप लोगों को डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। तो और सरकारी उपक्रम, सरकारी कंपनियां कौन सी होती हैं, तो जो सरकारी कंपनियां जो होती हैं उनके बारे में अगर हम लोग जानते हैं, सरकारी कंपनियां जो है, सार्वजनिक उपक्रम के बारे में हम लोगों ने, एक सेकेंड, सार्वजनिक उपक्रम के बारे में हम लोग, सार्वजनिक निगम के बारे में हम लोगों ने जान लिया है। और सार्वजनिक निगम की बात करते हैं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा LIC, life insurance corporation, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने सुना होगा एयर इंडिया, ठीक है, एयर इंडिया, एयर इंडिया। तो ये एग्जाम्पल जो है, ये एग्जाम्पल सही है, सार्वजनिक निगम के हैं ये। ONGC, RBI, ठीक है, RBI, reserve bank of India, तो इस प्रकार से ये सार्वजनिक निगम है। कंपनियां कौन सी होती हैं, तो कंपनियां जो हैं उनके बारे में अगर हम लोग बात करते हैं, सरकारी कंपनियां कौन सी होती हैं, तो आप लोगों ने सुना होगा कि गेल, ठीक है, गेल, सेल, ठीक है, उसके बाद NTPC, NHPC, ठीक है, NHPC, ठीक है, ITI, ITI, तो इस प्रकार से जो है कई जो हैं हिंदुस्तान स्टील कॉरपोरेशन, इस प्रकार से जो कई एग्जाम्पल हैं तो वो मैं आप लोगों को दे सकता हूं। लेकिन मुझे अभी फिलहाल आप लोगों को MCQ कराने हैं तो उनकी हम लोग तैयारी करने वाले हैं, इस प्रकार से आप लोग याद रखिएगा। तो LIC जो है अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि एक सार्वजनिक उपक्रम का भाग है जरूर, लेकिन ये किस में आएगा, तो ये विभागीय संगठन में आएगा, सरकारी कंपनी संगठन में आएगा, या फिर सार्वजनिक निगम में आएगा, या फिर प्रन्यास संगठन में आएगा। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। अब आप लोग इसका राइट आंसर बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा कि ये सार्वजनिक निगम है। क्या है? तो ये सार्वजनिक निगम है। तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा सी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं कि सरकारी कंपनी में सरकार का कम से कम पूंजी पर स्वामित्व होता है। सरकारी कंपनी में जो सरकार का कम से कम पूंजी पर स्वामित्व होता है, कितने प्रतिशत पूंजी पर स्वामित्व होता है सरकार का कम से कम? तो 51% तक होता है, 50% तक होता है, 75% तक होता है या फिर 100% तक होता है। तो यहाँ पर पूछा है कम से कम, कम से कम पूछा है, तो इसका राइट आंसर जो है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? 51% कम से कम, और अधिकतम जो है वो 100% सरकार खरीद सकती है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर वो 51%, देखो 100% होता है, अब इसमें से जो है सरकार ने खरीद लिया है, सरकार के पास इसका हिस्सा है, कितना हिस्सा है? 51%। तो शेष जो जिसके पास भी होगा तो वो कितना होगा? 49% होगा। अब 49% चाहे निजी हाथों में हो चाहे किसी भी हाथों में हो, तो वो हम लोगों का ये सरकारी कंपनी ही कही जाएगी। ठीक है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनी। अब बहुराष्ट्रीय कंपनी के बारे में भी हमसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बात करते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनी का क्षेत्र जो है, बहुराष्ट्रीय कंपनी का जो क्षेत्र है वो क्या होता है? स्थानीय क्षेत्र होता है, राष्ट्रीय क्षेत्र होता है या फिर अंतरराष्ट्रीय क्षेत्र होता है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां वे कंपनियां होती हैं, अगर हम लोग इनके बारे में बात करते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियों के बारे में, तो बहुराष्ट्रीय कंपनी का मतलब होता है कि भूमंडलीय उपक्रम या बहुराष्ट्रीय कंपनियों से हमारा आशा ये है कि इसका मुख्यालय एक देश में होता है और ये व्यवसायिक क्रियाएं जो है वो अन्य देशों में करती हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। मतलब कि जिनका मुख्यालय या जिनका ऑफिस जो है एक देश में होता है, लेकिन उनका जो व्यापारिक लेन देन है, जो व्यावसायिक क्रियाएं हैं वो अन्य देशों में होती हैं। तो इसका अर्थ है कि इस प्रकार के संगठन जो है अनेक देशों में फैले होते हैं, तो इसीलिए इन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनी के एग्जाम्पल की अगर हम लोग बात करते हैं तो जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि कैडबरी जो है वो कहाँ की संस्था है? कैडबरी जो है वो पैतृक देश का नाम की बात करते हैं यूके, यूके। और पूरा मतलब कि कैडबरी का जो है मार्केट है वो हर जगह पर है। कोको कोला यूएसए की कंपनी है, लेकिन हर जगह पर इसका जो है मार्केट, मतलब कि इसका जो है कोको कोला हम लोगों को हर जगह पर मिल जाती है, हर देश में, ज़्यादातर देशों में कोको कोला का होता है। उसके बाद पेप्सी है, हिंदुस्तान यूनिलीवर करके सुना होगा, हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है वो यूके की कंपनी है। सुजुकी जो है जापान की कंपनी है। तो इस प्रकार से जो कई कंपनियां हैं जो भारत में भी हैं, लेकिन हम लोगों को लगती है कि जो भारतीय कंपनियां हैं, लेकिन वो है विदेशी कंपनियां हैं जो अपना जो है व्यापार यहाँ पर व्यवसायिक क्रियाएं करती हैं। तो यहाँ पर हमसे पूछा है, इसका राइट आंसर आप लोग बता दीजिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि बहुराष्ट्रीय कंपनी का जो क्षेत्र है वो स्थानीय होता है, राष्ट्रीय होता है या फिर अंतरराष्ट्रीय होता है। तो बिल्कुल सही आंसर है कि अंतरराष्ट्रीय होता है, कई देशों में इनकी व्यवसायिक क्रियाएं होती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि सार्वजनिक उपक्रम कितने प्रकार के होते हैं और वैसे व्यावसायिक उपक्रम कितने प्रकार के होते हैं। तो व्यावसायिक उपक्रम की अगर हम लोग बात करते हैं तो व्यावसायिक जो उपक्रम है, व्यावसायिक उपक्रम जो हैं वो होते हैं तीन प्रकार के। कौन कौन से होते हैं? तो एक होते हैं निजी उपक्रम, जो अभी मैंने आप लोगों को बताए हैं, निजी उपक्रम। एक होते हैं सार्वजनिक उपक्रम, सार्वजनिक उपक्रम, और एक होते हैं हम लोगों के मिश्रित उपक्रम। मिश्रित उपक्रम, मिश्रित उपक्रम को ज्वाइंट भी बोल देते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो है निजी को हम लोगों ने दो भागों में बांट दिया है। ठीक है, सार्वजनिक को हम लोगों ने तीन भागों में बांट दिया है। तो ये रहे तीन भाग जो हैं, विभागीय उपक्रम, ठीक है, सार्वजनिक निगम और सरकारी कंपनी। तो इनके कई बार एग्जाम्पल क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो इनको जरूर आप लोग करिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है 6 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि विभागीय उपक्रम में होती है, विभागीय उपक्रम में क्या होती है? सेवा भावना होती है, गोपनीयता होती है, मितव्ययिता होती है, या फिर ये सभी बातें इसमें होती हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर की बात करते हैं तो ये सभी जो है विभागीय उपक्रम में होती हैं। तो क्या बातें इसमें होती हैं विभागीय उपक्रम में? तो इसका राइट आंसर है कि विभागीय उपक्रम में सेवा भावना भी होती है, ठीक है, गोपनीयता भी होती है, मितव्ययिता भी होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा डी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और 7 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं और 7 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि औद्योगिक वित्त निगम उदाहरण है। औद्योगिक वित्त निगम जो है वो किसका उदाहरण है? तो industrial finance corporation is an example of, तो वो किसका उदाहरण है? सार्वजनिक निगम का उदाहरण है, सरकारी कंपनी का उदाहरण है, ठीक है, सरकारी कंपनी का उदाहरण है, या फिर विभागीय उपक्रम का उदाहरण है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि औद्योगिक वित्त निगम जो है किसका उदाहरण है। तो औद्योगिक जो वित्त निगम है तो वो सार्वजनिक निगम का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? सार्वजनिक निगम का उदाहरण है। ऐसे कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि ये किसका उदाहरण है, या फिर मान लो उसका नाम दे दिया है संस्था का और पूछा है। इस प्रकार से कई बार इनके क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में बात करते हैं कि कंपनी जिसका व्यवसाय या उत्पादन एक देश से अधिक देशों में करती है, तो उसे मैं अभी आप लोगों को बताया है कि उसे हम क्या कहते हैं, विदेशी कंपनी कहते हैं, राष्ट्रीय कंपनी कहते हैं, या फिर बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि एक कंपनी जो है जिसका जो है मुख्यालय एक देश में है, लेकिन उसकी व्यवसायिक क्रियाएं जो हैं वो अन्य देशों में भी हैं, तो इसका राइट आंसर है कि उसे हम बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा जिसका एक कंपनी जिसका व्यवसाय या उत्पादन एक देश से अधिक देशों में हो, एक देश से अधिक देशों में हो, ठीक है, एक देश से अधिक देशों में हो, तो उसे हम विदेशी कंपनी भी कह सकते हैं या फिर बहुराष्ट्रीय कंपनी भी कह सकते हैं, ठीक है। इसमें विवाद है इस क्वेश्चन में, बहुत से लोग इसको विदेशी कंपनी भी मानेंगे, तो इसका राइट आंसर विदेशी कंपनी भी हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम लोग देखते हैं तो इसका राइट आंसर ये भी सही हो सकता है, ठीक है, इसका राइट आंसर विदेशी कंपनी भी सही हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं और नेक्स्ट नंबर 9 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि वैधानिक निगम के प्रमुख लक्षण हैं। अब वैधानिक निगम के जो है प्रमुख लक्षण पूछे गए हैं। वैधानिक निगम के प्रमुख लक्षण जो हैं, तो इसकी स्थापना की बात करते हैं तो इसकी स्थापना कौन करता है, ठीक है, वैधानिक निगम की स्थापना कौन करता है। अगर हम लोग इसके लक्षण की बात करते हैं तो इसकी स्थापना इसकी स्थापना संसद द्वारा पारित अधिनियम के द्वारा होती है। संसद द्वारा पारित अधिनियम के द्वारा होती है, ठीक है। दूसरी बात, दूसरा लक्षण है इसका कि ये एक निगमित संगठन है, ये एक निगमित संगठन है, निगमित संगठन है, अतः इन पर मुकदमा किया जा सकता है, अतः इन पर मुकदमा किया जा सकता है या ये दूसरों पर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इन्हीं पर किया जाएगा, ये दूसरों पर भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो लक्षण लिखा हुआ है कि ये पूर्णतः सरकार के स्वामित्व में होते हैं, ये पूर्णतः सरकार के स्वामित्व में होते हैं, स्वामित्व में होते हैं। तो भाई अगर स्वामित्व में होते हैं तो जवाबदेही किसकी होगी? संसद की होगी, सरकार की होगी, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं कि सरकार विभागों के लिए लेखांकन और अंकेक्षण, लेखांकन और अंकेक्षण की जो प्रक्रिया है वह इन पर, उन नियमों पर लागू होती है, ठीक है। मतलब ऐसी बहुत सी बातें हैं जो इसमें साधारणतः अपनी वित्त की आवश्यकता को ये स्वयं पूरा करते हैं। तो ये कई बातें जो हैं इनकी होती हैं, ठीक है। तो ये मैंने कुछ महत्वपूर्ण बातें आप लोगों को बता दी हैं कि वैधानिक निगम जो है वो एक सार्वजनिक निगम का एक उदाहरण है या एक प्रकार है। इसमें क्या क्या विशेषताएं होती हैं या क्या क्या इसके लक्षण होते हैं। तो इसकी स्थापना अगर हम लोग बात करते हैं पॉइंट नंबर 1 की कि सरकार का पूर्ण नियंत्रण होता है, तो बिल्कुल सही बात है कि ये पूर्णतः सरकार के स्वामित्व में होती हैं। पृथक वैधानिक अस्तित्व होता है, तो पृथक वैधानिक अस्तित्व भी होता है और संसद के प्रति ये जवाबदेही होती हैं। सरकार जो है इसकी मतलब अगर सरकार जो है इसकी स्थापना संसद के द्वारा की जाती है तो जो है इसकी जवाबदेही संसद के द्वारा ही होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी बातें इसमें होती हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि वैधानिक निगम के प्रमुख लक्षण जो हैं वो की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं और 10 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि भारत में व्यापार के वैश्वीकरण का प्रभाव हुआ है। भारत में व्यापार के वैश्वीकरण का प्रभाव हुआ है कि उत्पादन के आकार में वृद्धि हुई है। बिल्कुल सही बात है कि उत्पादन के आकार में वृद्धि हुई है, उत्पादन के आकार में वृद्धि हुई है, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय व्यापार में वृद्धि हुई है, ठीक है। प्रत्यक्ष विदेशी विनियोजन में वृद्धि हुई है, मतलब कि डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया है तो इस पर भी वृद्धि हुई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन सभी बातों में इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर से पहले हम लोग पढ़ लेते हैं कि संयुक्त उपक्रम क्या होते हैं, जॉइंट वेंचर क्या होते हैं। तो इनके बारे में जान लेते हैं कि संयुक्त उपक्रम जो संयुक्त उपक्रम या संयुक्त साहस, संयुक्त साहस का गठन दो या दो से अधिक स्वतंत्र फर्मों के मध्य एक ठहराव के द्वारा किया जाता है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि मारुति कंपनी, ठीक है, और उसने जो है टाई अप किया है किससे, उसका जो है साहस मतलब कि उसमें जो है ठहराव हुआ है, और वो किसकी कंपनी है, जापान की कंपनी है, और वो किससे किया है, सुजुकी से किया है। किससे किया है, सुजुकी से किया है। तो ये मारुति सुजुकी आप लोगों ने नाम सुने होंगे कारों के, ठीक है। तो ये फर्में जो हैं, मारुति सुजुकी कंपनी का नाम है, तो ये फर्में संयुक्त उपक्रम की पूंजी में योगदान देने के लिए तथा दोनों के लाभ के लिए इसे चलाने के लिए परस्पर सहमत होती हैं। भारत में संयुक्त उपक्रम न केवल विदेशी पूंजी अपितु विदेशी प्रौद्योगिकी को आकर्षित करने के लिए भी लोकप्रिय है। तो ये तो संयुक्त उपक्रम की बात हो गई। अब संयुक्त उपक्रम के अगर प्रकार पूछे जाते हैं तो दो होते हैं। कौन कौन से दो प्रकार होते हैं तो वो मैंने अभी आप लोगों को सामने दिखाए हैं। तो ये दो प्रकार जो हैं लिखे हुए हैं, संयुक्त उपक्रम के दो प्रकार हैं, ठीक है। एक है समता आधारित संयुक्त उपक्रम, और इसके भी इन्होंने तीन प्रकार बताए हैं कि एक है कंपनी, एक है सीमित दायित्व वाली कंपनी, एक सीमित दायित्व वाली साझेदारी और एक है साझेदारी। और संविदात्मक संयुक्त उपक्रम जो है वो है सहयोग, समझौता और महत्वपूर्ण सहसंबंध। तो ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 1 हम लोगों ने इसी क्वेश्चन से कराया था, इसी को तो हम लोगों को यहीं से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका राइट आंसर जो, सॉरी राइट आंसर नहीं, तो इस प्रकार से हम लोगों ने उसका राइट आंसर जो किया था तो हम लोगों ने किया था कि यहाँ पर देख लेते हैं, एक सेकेंड, क्वेश्चन क्या था यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं।
यहाँ से पूछा था कि समता आधारित उपक्रम संयुक्त उपक्रम में सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा जो है समता आधारित उपक्रम में सम्मिलित नहीं है? तो ये तीनों जो है उसमें शामिल होते हैं। अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि LLP, partnership और कंपनी, ये तीनों जो है समता आधारित में आते हैं और ये सहयोग और समझौते में आते हैं। तो इसका राइट आंसर है हम लोगों का ए ऑप्शन था, ठीक है। यही क्वेश्चन जो है हमसे यहीं से क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर 11 में लिखा हुआ है कि एक सरकारी कंपनी वह कंपनी है जिसमें सरकार की उस कंपनी की चुकता पूंजी अंश पूंजी में हिस्सेदारी जो है कम से कम नहीं होनी चाहिए, से कम नहीं है। सरकारी कंपनी वह कंपनी है जिसमें सरकार की जो है चुकता पूंजी 51% से कम नहीं होनी चाहिए। कितनी? तभी वो क्या कहलाएगी? तभी वो सरकारी कंपनी कहलाएगी। कौन सी कंपनी कहलाएगी? तभी वो सरकारी कंपनी कहलाएगी। तो इसका राइट आंसर हम लोगों का सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 51% जी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, और क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं 12 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों में केंद्रीकृत नियंत्रण के लिए नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? केंद्रीकृत नियंत्रण जो है वो शाखाओं के द्वारा किया जाता है, सही मतलब कि सब्सिडरी के द्वारा किया जाता है, मुख्यालय के द्वारा किया जाता है, या फिर संसद के द्वारा किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है हम लोगों का कि जो है अगर हम लोग केंद्रीकृत नियंत्रण की बात करते हैं तो वो मुख्यालय जिसे हेडक्वार्टर कहते हैं तो उसके द्वारा किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद हम लोगों का ये आखिरी क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 में लिखा हुआ है, जो भी 13 क्वेश्चन कराए हैं ये सही सभी क्वेश्चन जो है पूछे गए क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है, और आप लोग देख सकते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सार्वजनिक उपक्रम, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम में वे संगठन हैं जिनका स्वामित्व जो है किसके हाथों में होता है, जिसका स्वामित्व जो है वो संयुक्त हिंदू परिवार के हाथों में होता है, सरकार के हाथों में होता है, या फिर विदेशी कंपनियों के हाथों में होता है, या फिर निजी उपक्रमों के हाथों में होता है। तो सार्वजनिक उपक्रम वे उपक्रम हैं जिनका जो है स्वामित्व जो है वो किसके हाथों में होता है, सरकार के हाथों में होता है। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इनको आप लोग, इन क्वेश्चन को आप लोग जरूर करिए, ठीक है। और भी क्वेश्चन होंगे तो वो मैं आप लोगों के लिए और लेकर आऊंगा। अगली क्लास में हम लोग व्यावसायिक सेवाएं जो है उनके क्वेश्चन करने वाले हैं। बिजनेस सर्विसेज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि सर्विसेज क्या होती हैं, सर्विसेज के क्या प्रकार होते हैं, और ठीक है।
सर्विस का वर्गीकरण इन्होंने 4 भागों में या 5 भागों में किया है, वित्त एवं बैंकिंग। तो इस प्रकार से कई बातें जो हैं यहाँ से भी पूछी गई हैं, तो उनको भी मैं आप लोगों को कराऊंगा, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए यहीं तक रखते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए अगर आप लोगों को क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, और भी बच्चों को शेयर करें जो आपके भाई बंधु हों, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए thank you for watching.